नमस्कार दोस्तों, welcome back to your own channel wealth saga. Third of June 2024 कल है इलेक्शन डे। जो कभी भी ट्रेड नहीं करते हैं, सोशल मीडिया पे, टीवी पे, यूट्यूब पे, इंस्टाग्राम पे, हर जगह आपको इलेक्शन डे की स्ट्रैटेजी बता रहे हैं। Please be careful and do apply your mind before taking any investment position. Although दोस्तों हमारा क्या व्यू है वो हमने ऑलरेडी आपको एक हफ्ते पहले ही शेयर कर दिया था। फिलहाल दोस्तों हम लोग बात कर रहे हैं डाउ जोन्स की। सो डाउ जोन्स ट्रेड कर रहा है एक परसेंट डाउन। हमारे यहाँ कल रिजल्ट्स आने वाले हैं और ग्लोबल मार्केट्स में हल्का सा प्रेशर आपको दिखाई पड़ रहा है। सो ट्रेड एनालिसिस के इस इंपॉर्टेंट वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है, जिसमें कि हम लोग डिस्कस करेंगे क्या ट्रेड्स हमने लिए और उसके पीछे का रीज़न क्या है, उसके पीछे का लॉजिक क्या है। ऑल्दो दोस्तों निफ्टी वीकली व्यू में हम लोगों ने डिस्कस किया था कि कौन से तीन स्टॉक्स में हम लोग अपनी पोजीशन को क्रिएट करेंगे, क्या स्ट्रैटेजी होगी हमारी, जो कि I am sure आप लोगों ने देखा होगा। और अगर आपको ये कंफ्यूजन है कि इलेक्शन डे और इलेक्शन डे के बाद क्या स्ट्रेटजी रखनी है, तो दोस्तों this is a must watch video which I have been trying to again again tell you. But ultimately decision is yours, so choice has to be yours. Please do discuss with your financial advisor, your friends, family, जिससे भी आपको कॉन्फिडेंस आता है। हम लोगों ने दोस्तों आज के दिन क्या ट्रेड्स लिए, उसके पीछे का रीजन और लॉजिक क्या है, आपके समझने, आपकी लर्निंग को इन्हांस करने के लिए उसको समझते हैं और सीखते हैं। सबसे पहले दोस्तों ट्रेड हमने लिया है मॉर्निंग में 12 बजे। दोस्तों आज के दिन सबसे पहला काम मैंने ये किया, जो मेरी पोजीशंस ऑलरेडी एग्जिस्टिंग थी उनको मैंने कट किया, प्रॉफिट को लॉक किया और जम के पूरे तीन घंटे मैंने मार्केट को एंजॉय किया। When you have, when you have no position, when you have no uh, skin in the game, initial uh, morning में आप अगर आधे घंटे में अपने सारे के सारे ट्रेड से प्रॉफिट को बुक कर लेते हैं, then all you can do is just enjoy. दोस्तों मार्केट जब ज़बरदस्त तरीके से वॉलेटाइल हो रखी हो, लोग एकदम पैनिक हो रखे हो और अगर आपने अपनी पोजीशन को, प्रॉफिट को बुक कर लिया हो, तो दोस्तों इससे अच्छी ब्यूटीफुल एक्सपीरियंस और कुछ नहीं हो सकता। This is what I can tell you and that's precisely what we do. ये हम लोग इसी पे भी विश्वास रखते हैं। फिलहाल दोस्तों सबसे पहला ट्रेड लिया था मैंने 12 बजे के आसपास, क्योंकि मैंने ओपन ही किया था अपना लैपटॉप बारह बजे के आसपास और 12 बजे ही ओपन करते ही दोस्तों मुझे अपने मालूम है मुझे कैसे ट्रेड्स को पिक करना है। तो तीन मिनट्स के अंदर मैंने जो पहला ट्रेड पिक किया था उसका नाम है बैंक बड़ौदा। अब क्वेश्चन आता है ये बैंक बड़ौदा ही मैंने क्यों पिक किया। अब दोस्तों इनफैक्ट मैंने आज के दिन ट्रेन तीन ट्रेड्स लिए और तीनों के तीनों ट्रेड्स वो ट्रेड्स हैं जो कि स्ट्रॉन्ग भी दिखाई पड़ रहे हैं। और अगर आप देखेंगे दोस्तों ये तीनों के तीनों स्टॉक्स अपने डे हाई के आसपास क्लोज हैं। ऑल्दो ये मुझे जब मैंने एंटर किया था मुझे पता नहीं था कि डे हाई के आसपास क्लोज होंगे। पहला स्टॉक है दोस्तों बैंक बड़ौदा। अगर आप देखें तो आज के दिन पीएसयू बैंकिंग में सबसे ज़्यादा स्ट्रेंथ दिखाई पड़ रही थी और एक ही स्टॉक है दोस्तों जो कि अभी भी ऑल टाइम हाई के आसपास भी नहीं है। इनफैक्ट इसने आज ही ऑल टाइम हाई के लेवल्स को ब्रीच किया है। स्टॉक का नाम है बैंक बड़ौदा। अगर आप देखें पीएसयू बैंकिंग में तो दोस्तों अगर सेकंड लार्जेस्ट बैंक के बारे में बात करें तो वो बैंक ऑफ बड़ौदा ही है। वैसे bank of Baroda, Canara bank, ये सारे के सारे लीडिंग बैंक्स हैं, लीडिंग पीएसयू बैंक्स हैं आफ्टर एसबीआई। और अगर आप देखें बैंक बड़ौदा का एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल है वो है 285 स्टॉक ने जैसे ही 285 के लेवल्स को ब्रीच किया, ये स्टॉक मेरे रडार पे आ गया था। और अगर आप देखें तो 285 के लेवल्स जैसे ही ब्रीच हुए तो स्टॉक ने 285 के लेवल्स को ब्रीच करने के बाद एक थोड़ा सा रिट्रेसमेंट लिया और this was the precise level I am talking about. जैसे ही इसने ये लेवल ब्रीच किया, हाई ब्रीच की अपने डे के, यहीं पर हमने प्रिसाइज एंट्री करी। अगर आप देखें तो 290 के आसपास हमने एंट्री करी है। स्टॉक ने 300 के हाइज लगा दिए हैं। मेरी बात आपको समझ में आ रही है? ऑल्दो मैं स्टॉक में अभी भी पॉजिटिव हूं, बट अगर आप इंट्राडे देखेंगे तो दोस्तों स्टॉक मुझे 3% के प्रॉफिट्स ऑलरेडी दे चुका है, which according to me is sizable, which according to me in such kind of volatile market is pretty good. So although मैंने स्टॉक को होल्ड किया है क्योंकि कल के दिन मैं सोच रहा हूँ, मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि मार्केट एक पॉजिटिव नोट पर ओपन होगा, जिस भी प्राइस पे ओपन होगा, दो सौ नब्बे, पचानवे, तीन सौ दस, तीन सौ पंद्रह, तीन सौ बीस, जिस प्राइस पे, वहां पर अपने प्रॉफिट को लॉक करेंगे और एंजॉय करेंगे। सेकंड स्टॉक दोस्तों मैंने थोड़ा सा लॉन्ग टर्म के पर्सपेक्टिव से लिया है। स्टॉक का नाम है रिलायंस इंडस्ट्रीज। अब दोस्तों Reliance Industries that is Ambani ji की ये कंपनी, फ्लैगशिप कंपनी, और अडानी ग्रुप की जो कंपनीज है उसमें फ़र्क है। अब फ़र्क ये है कि रिलायंस इंडस्ट्रीज़ या फिर अंबानी जी की जितनी भी कंपनीज है वो बिल्कुल I will not से कि दे आर टोटली अनटेंटेड या फिर कोई भी डेंट नहीं है, लेकिन दोस्तों Reliance Industries is moving on the basis of a very very strong fundamentals. और अगर बाई चांस मोदी जी नहीं भी आते, I am just talking about the worst case scenario, I don't know Modi आएंगे राहुल आएंगे कल, but I am talking about the worst case scenario. अगर अडानी जी के कंपैरिजन में अंबानी जी के बारे में बात करें तो मेरे हिसाब से in case if the Modi government doesn't even come तो भी रिलायंस की जो बिजनेस है बहुत ही स्ट्रॉन्ग फुटिंग पे। ये मैं ऑन दी लार्जर स्केल बात कर रहा हूँ और I am sure you will agree with me. अगर आप देखें तो स्टॉक ने two seven nine seven five का जो प्राइस ट्रेड कर रहा था वो टाइम था समवेयर क्लोज टू टू थर्टी थ्री, और एग्जैक्टली अगर आप देखें तो आधे घंटे के अंदर हमने दो ट्रेड लिए। और रिलायंस इंडस्ट्री में दोस्तों आपको सेम ही पैटर्न, सेम ही कॉन्सेप्ट दिखाई पड़ रहा है, क्योंकि रिलायंस इंडस्ट्री भी अपने ऑल टाइम हाई पर नहीं ट्रेड कर रहा है। मतलब in fact I will say कि ऑल टाइम हाई बहुत ओवर वैल्यूड नहीं है। ऑल टाइम हाई जो रिलायंस का, आ, का लेवल है वो है थ्री थाउजेंड लेवल। थ्री थाउजेंड के लेवल पर स्टॉक बार बार आता था, गिर जाता था। Can you see this? अभी एक तीन चार बार आकर के गिर चुका है, लेकिन थ्री थाउजेंड के लेवल ब्रीच नहीं कर पा रहा था। लेकिन दोस्तों मुझे ऐसा क्या लगा कि जिसकी वजह से मुझे ये हंड्रेड परसेंट कन्फर्म था कि स्टॉक थ्री थाउजेंड के लेवल्स को ब्रीच करेगा, क्योंकि हमने तो कब एंटर करा था two nine two nine seven five पे। एग्जैक्टली आपको सेम पैटर्न दिखाई पड़ेगा जो कि बैंक ऑफ बड़ौदा में दिखाई पड़ रहा था। Can you see it here? Stock ने जैसे ही अपने डे के हाई को ब्रीच किया दोस्तों I was very very confident कि Reliance industry will go up. अब कैसे पता किया दोस्तों, ये चीज़ आपको सीखनी पड़ेगी और सीखने के लिए आपको you have to come closer to us. ये सारी चीज़ें मैं आपको दो मिनट के अंदर नहीं बता सकता। जो चीज़ें मैंने इतने सालों में सीखी हैं वो दो मिनट में आपको कैसे सिखा दूँ, कुछ घंटे तो देने पड़ेंगे ना आपको। सो दोस्तों स्टॉक में हमने जब एंट्री करी थी टू नाइन सेवन फाइव के प्राइस पे, स्टॉक ने उसके बाद पीछे मुड़ के नहीं देखा। स्टॉक डे हाई पर क्लोज हुआ है three three zero three zero के आसपास।
अगर आप देखें तो सेफली स्टॉक ने टू एंड हाफ परसेंट के रिटर्न दिए हैं, डे हाई के आसपास क्लोज हुआ है। कल के दिन I am expecting the stock to open gap up. In case अगर स्टॉक गैप अप ओपन होता है very well, well and good. Otherwise दोस्तों मेरे स्टॉक में जो, uh, मेरी as far, as far as my analysis goes, the stock has to give the targets of 3200 in short term. और uh, मैंने स्टॉक को दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया कि मैंने इसको पोजिशनली और लॉन्ग टर्म के पर्सपेक्टिव से लिया है, बट अगर ये स्टॉक बाई चांस कल, कल ही मुझे अगर 3200 दे देता है, I will be more than happy and book profits tomorrow only. तो दोस्तों मैं काफ़ी सारी चीज़ों को ध्यान में रख करके ट्रेड लेता हूँ कि टेक्निकल्स भी देखता हूँ, फंडामेंटल्स भी देखता हूँ, एक सेटअप भी देखता हूँ, एक ओवरऑल मार्केट की साइकी भी समझता हूँ, तब एक ट्रेड लेता हूँ, है ना। एक ओवरऑल एक, एक पैटर्न माइंड में क्रिएट करता हूँ, उसके बाद ट्रेड लेता हूँ। This comes with slight amount of experience and of course knowledge. You can not beat knowledge any time. इसके अलावा दोस्तों पेट्रोनेट के बारे में बात करें, थर्ड ट्रेड हमने लिया था मार्केट जस्ट क्लोज होने से थोड़ा सा पहले अगर आप देखें तो 316 पे, this is primarily a BTST trade. Market कल गैप अप ओपन होगी, हम लोग निकल जाएंगे। स्टॉक का नाम है पेट्रोनेट। स्टॉक में हमने 317 के प्राइस पे एंट्री ली थी। अब दोस्तों उसमें एंट्री क्यों ली थी इसको समझना बहुत ज़रूरी है, और स्टॉक में क्या दिखाई पड़ रहा है। तो अगर आप देखें तो इसके जो लेवल्स दिखाई पड़ रहे हैं वो है 325, 330। Now this is Petronet का चार्ट। जैसा कि मैंने आपको बताया दोस्तों, मैं जिन भी स्टॉक्स में आज के दिन इन्वेस्टमेंट कर रहा था मुझे कंफर्ट लेवल ज़्यादा चाहिए। मतलब वो स्टॉक ऐसे नहीं होने चाहिए कि यार भागे हुए हैं आज के दिन भाग गए तो अपना ऐसे भाग गए हैं कि अगर कल गिरे तो भाई हालत ख़राब हो जाएगी। सो दोस्तों पेट्रोनेट एलएनजी ऐसा नहीं है कि आज के दिन स्टॉक 316 के आसपास, 317 के आसपास हमने बाय किया है तो ये आज पहली बार 317 देख रहा है। इसके पहले भी दोस्तों स्टॉक 317 आ चुका है in the month of April. इसके पहले भी दोस्तों स्टॉक 300 के आसपास ट्रेड कर रहा था, 320, 320 के लेवल्स को ब्रीच नहीं कर पा रहा है। इनफैक्ट स्टॉक को अगर आप देखें तो स्टॉक पिछले करीब दो, दो, दो ढाई महीने से in the range of 300 320 trade कर रहा है। Can you see it here? जैसे 300 आता है एक बाउंस बैक आता है, 320 आता है एक रेजिस्टेंस फेस होता है, है ना। आप देख पा रहे हैं this is this has been a pattern for past some time. मेरे हिसाब से दोस्तों स्टॉक में 320 का एक बहुत ही क्रूशियल लेवल है, जो कि अगर कल के दिन ब्रीच होता है तो यहाँ से एक मैसिव अपसाइड की एक्सपेक्टेशन रखनी चाहिए and stock has the potential to go up to 350, 365 plus. ये मेरा मानना है। अब दोस्तों अगर स्टॉक में अगर हम लोग इंट्राडे प्राइस एक्शन के बारे में बात करें तो हम लोगों ने जब ट्रेड लिया था स्टॉक में तो स्टॉक ट्रेड कर रहा था 316 के आसपास, 317 के आसपास। स्टॉक ने 317.5 लगाया और स्टॉक जैसा कि आप देख पा रहे हैं there was hardly any time और मार्केट क्लोज होने से जस्ट पहले हमने लिया है और स्टॉक अपने डे हाई के आसपास ही क्लोज हुआ है। और जहाँ तक मुझे लगता है दोस्तों स्टॉक में एक पॉजिटिव एक्सपेक्टेशन रखनी चाहिए। Stock is likely to break out. In case अगर कल के दिन स्टॉक 320 के लेवल्स को ब्रीच करता है, I am very confident and very positive about the stock. ये मेरे ट्रेड थे, ये मेरी Analysis है दोस्तों। आप इससे ना इत्तेफाकी भी रख सकते हैं, हो सकता है आपको पसंद ना आए जो हमने ट्रेड लिए, लेकिन जो मेरे लॉजिक थे, जो मेरी रैशनल थे, जिसकी वजह से मैंने स्टॉक को पिक किया, वो मैंने आपके साथ शेयर किया। Please do your complete research before investing in any particular stock. I reiterate again and again. Wish you all a very, very happy trading tomorrow. Bye bye for now.